Improvement in yield पढ़ रहे थे हम। Improvement इन यील्ड में हम एक पढ़ चुके थे क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट, दूसरा crop variety improvement हम ये पढ़ेंगे अभी, और तीसरा है क्रॉप प्रोटेक्शन मैनेजमेंट। तो सेकंड स्टार्ट कर रहे हैं हम crop variety improvement. Crop variety यानी कि ऐसी वैरायटी जो कम लागत में ज़्यादा यील्ड दे, ज़्यादा हमें जो आउटकम है वो दे जाए। It involves the development of H Y V. इसमें क्या आएंगे, हाई यील्डिंग वैरायटीज़ आ जाएंगी। इसमें जो हमें मेनली याद रखनी है वो हाई यील्डिंग वैरायटीज़ याद रखनी है अलग अलग क्रॉप की। What is the need of H Y V, इनकी ज़रूरत क्यों पड़ी? हायर यील्ड के लिए। भाई हमारे कंट्री में पॉपुलेशन ज़्यादा है, ज़्यादा पॉपुलेशन है तो उनको फूड ज़्यादा चाहिए, ज़्यादा फूड को पूरा करने के लिए हमें एच वाई वी की रिक्वायरमेंट है। फॉर इम्प्रूव्ड क्वालिटी, क्वालिटी भी अच्छी हो। Resistant to biotic and abiotic stress, जो बायोटिक या एबायोटिक स्ट्रेस हो सकते हैं, जो नुकसान हो सकते हैं, उनसे बचाने के लिए। बायोटिक स्ट्रेस में कौन से आते हैं? डिजीज़ है, इंसेक्ट है, नेमाटोड्स हैं। एबायोटिक स्ट्रेस में ड्रॉट है, सूखा पड़ गया, सैलिनिटी, पीएच ऊपर नीचे हो गई, वाटर लॉगिंग, पानी इकट्ठा हो गया, हीट कोल्ड, इस तरह के जो है ये एबायोटिक स्ट्रेस है। For change in maturity duration, अब मैच्योरिटी ड्यूरेशन जो है ना, कई बार हमें क्या होता है, फसल टाइम से पहले चाहिए होती है, कई बाद में चाहिए होती है, तो जो क्रॉप की जो मैच्योरिटी है उसकी ड्यूरेशन को भी कम ज़्यादा करना। For desirable agro agronomic trait, agronomic trait से मतलब ये है कि कम हाइट हो, ठीक है, ज़्यादा फ्रूट आए उस पर या ज़्यादा क्रॉप आए, या फिर क्या है टॉलनेस कम हो बढ़ जाए, ठीक है। Profuse branching in fodder crop, कोई मान लो फॉडर क्रॉप है उसमें बहुत सारी ब्रांचिंग हो जाए जिससे कि ज़्यादा प्रोडक्टिविटी बढ़ जाए हमारी। वाइडर अडेप्टेबिलिटी, उसकी अडेप्टेबिलिटी बढ़ जाए, यानी कि टेम्परेचर रेंज में बढ़ जाए, टेम्परेचर रेंज बढ़ जाए, कम हो जाए तो भी चल जाएगा, टेम्परेचर ज़्यादा हो तो भी चल जाएगा। अब इस तरह की कुछ हमारे पास एच वाई वीज़ है, जैसे राइस है, राइस को ही हम पैडी भी कहते हैं, राइस और पैडी बोथ are same, ठीक है। तो जो पैडी की और राइस की एच वाई वी हैं वो है I R eight, जाया, हीरा, वी एल धान दो सौ इक्कीस। वीट, वीट में है क्या है, M I K S two, K M L seven four zero six, Pusa Larma, Sharbati, ठीक है, ये हमारे पास क्या है, वीट की एच वाई वी है। मेज़, ठीक है, गंगा फाइव, शक्ति, नवजोत, विक्रम। मस्टर्ड की क्या है? पूसा बोल्ड, क्रांति। ये हमारे पास क्या है? एच वाई वी हैं अलग अलग क्रॉप की। एक नाम याद रखना तुम्हें, मिस्टर एम एस स्वामीनाथन। ये इंडिया में ग्रीन रिवॉल्यूशन के फादर कहलाते हैं। M S Swaminathan sir, father of green revolution in India. India में जो ग्रीन रिवॉल्यूशन हुई वो इन्हीं के अंडर हुई। इसी इन्हीं पर्सन की वजह से आज हम लोग इतने कैपेबल हैं कि हम फूड अपनी कंट्री में इतना उगा सकते हैं कि अपनी कंट्री की रिक्वायरमेंट भी पूरी कर सकते हैं और एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं। ये केवल किस किन की वजह से संभव हुआ? मिस्टर एम एस स्वामीनाथन के।